Good morning students, SV ACADEMY RAWLA की ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। Class 11, subject English, lesson fifth, The Ailing Planet, The Green Movement's Role. पिछले वीडियो में अपने इस लेसन को पढ़ रहे थे, आज उसी से आगे अपने इसे कंटिन्यू करते हैं। आपकी बुक का page number 46, second paragraph. There can be no doubt that the growth of world population is one of the strongest factor distorting the future of human society. लेखक बताते हैं कि इसमें कोई संदेह नहीं है कि विश्व की जनसंख्या वृद्धि भावी यानी कि भविष्य के मानव समाज का रूप बिगाड़ने वाले सर्वाधिक मजबूत कारकों में से एक है। यानी कि जो ये विश्व की जनसंख्या है वो तेज गति से जो बढ़ रही है, इसमें फ्यूचर के अंदर जो मानव है इसका अस्तित्व है वो खतरे में है। यानी कि ये एक कारक है जो भविष्य में मानवता के लिए खतरा है। It took mankind more than a million year to reach the first billion. और वो बताते हैं कि एक अरब, बिलियन मतलब एक, फर्स्ट बिलियन मतलब एक अरब, एक अरब जनसंख्या तक पहुँचने में मानव जाति को 10 लाख वर्षों से भी अधिक समय लगा। यानी कि देन ए मिलियन ईयर्स, एक मिलियन में 10 लाख और बिलियन के अंदर एक अरब। तो वो बताते हैं कि इस विश्व की जनसंख्या को एक अरब तक पहुँचने में 10 लाख से भी अधिक समय लगा। That was the world population around the year 1800। यानी कि इतनी जनसंख्या, वो एक अरब की जनसंख्या है वो सन 1800 के आसपास थी। By the year 1900 a second billion was added and the twentieth century has added another 3.7 billion. और उसके बाद में बताते हैं कि 1900 के यानी कि सन 1900 तक एक अरब और जुड़ गए। यानी कि आने वाले 100 वर्षों के दौरान जितनी 10 लाख वर्षों में एक अरब जनसंख्या हुई, वही एक अरब आगे 100 सालों के अंदर जुड़ गई।
और उसके बाद में a second billion was added, यानी कि 1900 तक आते आते ये दो बिलियन यानी कि दो अरब हो गई। And the twentieth century has added another 3.7 million, और बीसवीं शताब्दी के अंदर इसमें 3.7 बिलियन यानी कि 3.7 अरब जनसंख्या है वो और जुड़ गई। The present world population is estimated at five five point seven billion, और वो बताते हैं कि वर्तमान में अनुमान है कि विश्व की जनसंख्या है वो 5.7 अरब है। Every four days the world population increases by one million, और वो बताते हैं कि हर चार दिन के अंदर संसार की जनसंख्या में 10 लाख की वृद्धि हो जाती है। चार दिन के अंदर 10 लाख की जनसंख्या की वृद्धि हो जाती है। Fertility falls as incomes rise, और वो बताते हैं education spreads and health improves, कि जैसे जैसे आमदनी बढ़ती है, fertility falls as incomes rise, और जैसे जैसे आमदनी बढ़ती है तो संतानोत्पादकता है वो कम हो जाती है। फर्टिलिटी का मतलब यहाँ पे है कि संतान उत्पन्न करने की गति है वो कम हो जाती है जैसे जैसे आमदनी बढ़ती है। एजुकेशन स्प्रेड्स, शिक्षा का प्रसार होता है, एंड हेल्थ इम्प्रूव, और स्वास्थ्य सुधरता है। Thus development is the best contraceptive, और इस प्रकार का विकास है वो सबसे बड़ा प्रजनन निरोधक होता है। But development itself may not be possible if the present increase in the numbers continues. वो कहते हैं कि यदि जनसंख्या में होने वाली वृद्धि इसी तरह से जारी रहती है तो स्वयं विकास भी शायद संभव न हो। The rich get richer and the poor beget childrens which condemn that to remain poor, कि धनी है वो धनवान हो जाते हैं और गरीब है, बिगेट का मतलब, बिगेट का मतलब है जन्म देना, और गरीब है वो बच्चे पैदा करते हैं। Which condemn them to remain poor, और जो उनकी गरीबी का कारण बनते हैं, यानी कि वो गरीब ही बने रहते हैं, जिसके कारण कि धनवान है वो धनवान और धनवान होते जाते हैं और गरीब बच्चे पैदा करते हैं और यही बच्चे पैदा, अधिक बच्चे पैदा करने के कारण वो गरीब बने रहते हैं। More children does not mean more workers. अधिक बच्चे पैदा करने का मतलब ज़्यादा काम करने वाले नहीं है। Merely more people without work, इसका मतलब कि अधिक से अधिक लोग बिना वर्क के यानी कि बेरोजगार होते हैं। कि ये कभी भी मतलब नहीं है कि अधिक बच्चे होंगे तो काम करने वाले, कमाने वाले अधिक होंगे, बल्कि इसका मतलब तो ये है कि वे और अधिक बेरोजगार पैदा कर रहे हैं कि अधिक बेरोजगार होंगे। It is not suggested that human beings be treated like cattle and compulsorily sterilized. कि वो कहते हैं कि इसका मतलब यह सुझाव नहीं दिया जा रहा है, यह सुझाव आपको नहीं दिया जा रहा है कि आप मनुष्यों के साथ भी मवेशियों के जैसा व्यवहार किया जाए और उनकी ज़बरदस्ती, स्टेरिलाइज का मतलब होता है नसबंदी करना, कि उनकी ज़बरदस्ती नसबंदी कर दी जाए। यानी कि वो कहते हैं कि इसका मतलब हम आपको ये सुझाव नहीं दे रहे हैं कि जो इंसान है उनके साथ जानवरों के जैसा, मवेशियों के जैसा व्यवहार करो और लोगों की ज़बरदस्ती नसबंदी कर दो। But there is no alternative to voluntary family planning without introducing a element of coercion. लेकिन ज़बरदस्ती के भाव के बिना, यानी कि बिना ज़बरदस्ती के स्वैच्छिक परिवार नियोजन का कोई विकल्प भी नहीं है। The choice is really between control of population and perpetuation of poverty. यानी कि चुनाव या चयन सचमुच जनसंख्या नियंत्रण और गरीबी की निरंतरता के बीच करना है कि अपने को किस तरह से वास्तव में जनसंख्या का नियंत्रण करना है और गरीबी की जो निरंतरता है, जनसंख्या वृद्धि के साथ साथ जनता और अधिक गरीब होती जा रही है, उसके बीच में अपने को चुनना है कि किस का चुनाव करना है, ये हम पर है। The population of India is estimated to be 920 million today. इस लेसन के हिसाब से वो बताते हैं कि अनुमान है कि आज की भारत की जनसंख्या बानवे करोड़ है। 920 मिलियंस का मतलब यानी कि बानवे करोड़ है, लेकिन ये काफ़ी पहले की बात है। अगर अपने 2011 के सेंसस के हिसाब से बात करें तो उस टाइम भारत की जनसंख्या 121 करोड़ थी और उसके बाद में 10 साल 9-10 साल अपने आगे और बढ़ चुके हैं तो अब तक ये लगभग 140-41 करोड़ यानी कि एक डेढ़ अरब के करीब करीब पहुँच चुकी है। More than the entire population of Africa and South America put together यानी कि इस लेसन के हिसाब से उन्होंने बताया है कि अनुमान है कि आज की भारत की जनसंख्या बानवे करोड़ है, जो कि अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका की जनसंख्या को साथ में मिला दिया जाए, उससे कहीं ज़्यादा है। No one familiar with the condition in India would doubt that the hope of the people would die in their hungry hutments unless population control is given topmost priority. Bharat के हालातों को जानने वाला कोई भी व्यक्ति यह संदेह नहीं करेगा कि अगर जनसंख्या नियंत्रण को पहली प्राथमिकता नहीं दी गई तो लोगों की आशा भूखी झोंपड़पट्टियों में ही मर जाएगी। For the first time in human history we see a transcending concern. मानव इतिहास में हम पहली बार सामान्य से हटकर चिंता देख रहे हैं। The survival not just of the people but of the planet कि सिर्फ लोगों को बचाना ही नहीं बल्कि पृथ्वी को भी बचाना है। यानी कि मानव इतिहास में ये पहली बार हो रहा है कि लोगों को बचाने की चिंता नहीं है, बल्कि इस पृथ्वी ग्रह को जिस पर ये लोग निवास करते हैं उसको बचाने की भी चिंता हो रही है। We have begun to take a holistic view of the very basis of our existence. हमने अपने अस्तित्व के आधार के विषय में विस्तृत दृष्टिकोण अपनाना शुरू कर दिया है। The environmental problem does not necessarily signal our demise, it is our passport for the future. पर्यावरणीय समस्या आवश्यक नहीं कि हमारी मृत्यु की ओर इशारा करती हो, बल्कि यह भविष्य के लिए हमारा पासपोर्ट है। The emerging new world vision has Ushered in the era of responsibility. हमारा उभरता हुआ एमर्जिंग यानी कि उभरता हुआ नया विश्व दृष्टिकोण हमारी ज़िम्मेदारी के युग की शुरुआत है। It is a holistic view and ecological view seeing the world as an integrated whole rather than a dissociated collection of parts. यह विस्तृत दृष्टिकोण है, एक पारिस्थितिक दृष्टिकोण है, जो विश्व को एक संपूर्ण, समग्र एवं एक पूर्ण इकाई के रूप में देखता है, न कि अलग अलग हिस्सों के संग्रह के रूप में। यानी कि सभी की चिंता एक ही है, बढ़ती हुई जनसंख्या। और इस चिंता ने हमें संपूर्ण विश्व को अलग अलग हिस्सों में न देखकर एक इकाई के रूप में देखने को मजबूर कर दिया है। Industry has a most crucial role to play in this new era of responsibility. उत्तरदायित्व के इस नए युग में उद्योग को एक अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभानी है। What a transformation would be effected if more businessmen shared the view of the chairman of DuPont, Mr. Edgar S. Wollard, who five years ago declared himself to be the company's chief environmental officer. कितना बदलाव आ जाए अगर और अधिक संख्या में व्यवसायी लोग, यानी कि कितना और अधिक बदलाव आ सकता है यदि अधिक संख्या में व्यवसायी लोग, जो बिजनेसमैन है वो डूपॉन्ट के चेयरमैन, डूपॉन्ट के चेयरमैन जिनका नाम है मिस्टर एगर एस वोलार्ड के विचारों से सहमत हो जाएँ। यानी कि अगर सभी बिजनेसमैन है वो डूपॉन्ट के चेयरमैन श्रीमान एगर एस वोलार्ड से सहमत हो जाए, जिन्होंने पाँच वर्ष पूर्व स्वयं को कंपनी का चीफ इन्वायरमेंटल ऑफिसर यानी कि मुख्य पर्यावरणीय अधिकारी घोषित कर दिया। He said, उन्होंने कहा, our continued existence as a leading manufacturer requires that we excel in environmental performance. और उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा एक प्रमुख उत्पादक के रूप में, यानी कि मैन्युफैक्चरर उत्पादक की एक प्रमुख उत्पादक के रूप में हमारा निरंतर अस्तित्व यह मांग करता है कि हम पर्यावरणीय कार्य के निष्पादन में श्रेष्ठ बने, कि जो पर्यावरण का कार्य निष्पादन है उसमें हम अपनी श्रेष्ठता दिखाएँ।
Of all the statements made by Margaret Thatcher during the years of her prime ministership, none has passed so decisively into the current coin of English usage as her felicitous words. No generation has a freehold on this earth. अपने पूरे प्रधानमंत्रित्व काल में मार्गरेट थैचर, मार्गरेट थैचर यानी कि यूके की प्राइम मिनिस्टर थी, जिनका कार्यकाल 1979 से लेकर 1990 तक था। तो वो उन्होंने कहा है, और उन्होंने क्या कहा है कि अपने पूरे प्रधानमंत्रित्व काल में मार्गरेट थैचर द्वारा बोले गए कथनों में से कोई भी कथन अंग्रेजी भाषा के प्रयोग में इतना प्रचलित नहीं हुआ जितना कि उनके ये शब्द हुए, यानी कि उनके और किसी कथन को भले ही इतना अधिक महत्व नहीं दिया हो, लेकिन उनके ये शब्द बहुत अधिक महत्व से युक्त हैं। और वो शब्द क्या हैं? No generation has a free hold on free hold on this earth. और उनके ये शब्द हैं कि किसी भी पीढ़ी का इस धरती पर असीमित स्वामित्व नहीं है, यानी कि कोई भी पीढ़ी है चाहे जो इस पृथ्वी पर निवास कर रही है, तो उसको इस पृथ्वी से हर चीज़ एक सीमित मात्रा में उपभोग करने का अधिकार है, न कि उसका इतना स्वामित्व है कि वो इस धरती का असीमित रूप से उपभोग करे। All we have is a life tenancy with a full repairing lease. और उसके बाद में वो कहती है कि हमको जीवन भर की किराएदारी मिली हुई है। लीज का मतलब किराए, यानी कि कोई पट्टा है जो किराए पे दिया जाता है मरम्मत कर लिए। तो वो कहती हैं कि हमको जीवन भर की किराएदारी मिली हुई है पूरी मरम्मत की जिम्मेदारी के पट्टे के साथ। In the world words of Mister Lester Brown, we have not inherited this earth from our forefathers, we have borrowed it from our children. और उसी तरह से श्री लेस्टर ब्राउन के शब्दों में उन्होंने कहा है कि हमने यह पृथ्वी अपने पूर्वजों से उत्तराधिकार में प्राप्त नहीं की है, फोरफादर्स पूर्वज, बल्कि we have borrowed it from our childrens, हमने इसे अपने बच्चों से उधार लिया है। मतलब कि ये नहीं मानिए कि हमें ये विरासत में मिली है जो धरती, वो हमारे पूर्वजों की थी, अब हम इसका अपनी इच्छा के अनुसार, हमारी विरासत है, हमारी थाती है, धरोहर है, तो हम अपनी इच्छा के अनुसार इसका उपयोग करते रहेंगे।
नहीं, उन्होंने कहा कि हमारे बच्चों से उधार ली हुई है, यानी कि हम किसी से कोई चीज़ उधार लेते हैं तो उसी रूप में उसको वापस भी लौटाना होता है। तो यानी हमें अपने बच्चों को इस पृथ्वी को वापस लौटा के जाना है। ये हमारी थाती नहीं है, धरोहर नहीं है, ये हमारे बच्चों से उधार ली हुई है तो हमें उसे वापस लौटाना है। यानी कि हम इसका असीमित उपभोग नहीं कर सकते। मितव्ययिता से उपभोग करते हुए उनके आने वाली पीढ़ियों के लिए, हमारे बच्चों के लिए इस पृथ्वी को छोड़ना है। तो आशा करता हूँ ये लेसन आपको समझ में आया होगा। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, thanks for watching and have a nice day.